हेलो फ्रेंड्स हमारे लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए सब्सकाइब बटन और बेल आइकन पर क्लिक करें विष्ण भगवान के अंस से दक्तात्रे का जन्म हुआ पूर्णिमा का प्रादोश काल भगवान दक्तात्रे की जन्म तिती थी इसी कारण से इस दिन को दक्तात्रे जैनती के रूप में मनाया जाता है भगवान दक्तात्रे भगवान विष्णु के ऐसे अवतार हैं जो सभी पर सीग्र ही अपनी कृपा वर्साते हैं उनका सरूप व्यक्ति को अच्छा विवार करना सिखाता है भगवान दक्तात्रे स्वयम विष्णु भगवान के अवतार हैं उनका सरूप व्यक्ति को आदर जीवन वितीत करने के सिच्छा देता है। इसलिए वोई संपूल मानल जगत के गुरू है। हर वर्ष मार्ग शीमास की पूर्णिमा के दिन दत्त जैन्ती मनाई आती है। यह सीग रीकरपा करने वाले देवता है। दत्त तरे भगवान भक्त जनों के याद करते ही उनकी पास पहुंच जाते हैं। इसी कारण उने इसमत गामी कहा गया है। उनमें ईशर और गुरू दोनों सरूप समाहित हैं। और इसी कारण से उन्हें परब्रह्म, मूर्ति, सद्ध, गुरू और स्री गुर्देव दत्त भी कहकर पकारा जाता भगवान शिव और भगवान विष्णु दोनों ही मतों को मानने वाले स्री गुर्दत तत्रे भगवान की पूजा करते हैं। गत्त का अर्थ है मैं आत्मा हूँ की अनुध करने वाला। हर एक मनुष्य में आत्मा का वास होता है। इसलिए हर प्रकार की गतविदियों में शक्री रहता है। इनका अस्मुण करते हुए हम सब पाते हैं कि सभी व्यक्तियों के अंदर भगवान का वास है और उनके बेना हम अपने अस्तित और जीवन की कलपना भी नहीं कर सकते। हर मनुष्य की आत्मा में भगवान का वास होता है। दत्त जैनती सभी को इसी बात पुन्युदिया, वही दिकंबर है। भगवान धक्ततत्रे के 24 गुरू हैं ऐसा पुराणों में बताया गया है। भवान दत्ताट रे ने अपने जीवन में अनिक लोगों से सिच्छा ग्रहण की और उनके द्वारा यह उधारान प्रस्तित किया कि कि सिच्छा किसी से भी प्रापत की जा सकती है किस उसे क्या सीखा भवान दत्ताट रे ने इसकी कहानी भी बहुत रोचक है एक बार समराट यदू भगवान दत्तात्रे से मिले, समराट यदू भगवान दत्तात्रे के भाई चंद्रदेव के वनसज और चंद्रदेव की छटी पीडी में पैदा हुए थे, जब यदू अपने पूरों जत्तात्रे से मिले तो यदू ने दत्तात्रे से पूछा कि उन् उसे हमेशा परुपकार की सीख लेनी चाहिए। मेरा चौता गूरू जल देवता हैं, यह संसार में जीवन के नाम से जाने जाते हैं, जिनके बिना जीवन संभव नहीं, और इसके संपर्ख में आते ही हम सचता का अनुभव करते हैं, हमेरा बैता रहता है जल। और यद यह एक जगए रुख जाए तो दूसित हो जाता है, इसलिए ये हमेशा बैता रहता है और सभी कभला करता रहता है और हमें अभी इसी तरह सभी की साहिता करनी चाहिए। छोटे से छोटे जीव मातर से भी कुछ न कुछ सीखा जा सकता है। उनकी अनसार हमें हर उस व्यक्ति या वस्तु या जीव से सिच्छा लेनी चाहिए जिससे जितना भी सीखने को मिले उससे सीखने में संकोच न करें। उनकी पादगवा को नमन किया जाता है। दोस्तो आपको वीडियो पसंद आये तो लाइक करें, सेर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें।